हेलो बच्चों, कैसी चल रही है सभी की पढ़ाई? I hope सभी अच्छे से मन लगा के पढ़ रहे होंगे। तो बच्चों आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं CIRCLES chapter को। क्लास टेंथ CIRCLES का ये पार्ट वन है और बच्चों आज के पार्ट के अंदर हम लोग बेसिक्स डिस्कस करने वाले हैं CIRCLES chapter के। किसी भी चैप्टर को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए उसके बेसिक पक्के करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो बच्चों आज की क्लास को पूरा लास्ट तक अच्छे से वॉच करना है, तभी आगे की चीज़ें अपने आप फिर क्लियर होने लगेंगी। क्या क्या इसके बेसिक कंसेप्ट्स हैं वो सारे आज के पार्ट के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। फिर जो बच्चा पहली बार हमारे चैनल पर आया है तो Telegram channel को ज़रूर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि बच्चों हर बार की तरह इस चैप्टर के भी जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होंगे, डीपीपीज होंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, वो सारे के सारे free of cost Telegram channel पर ही अपलोड किए जाएंगे। उनके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे सभी को, वहाँ से जाके उनको डाउनलोड करके मैथ्स में अपने आप को और ज़्यादा सॉलिड बना लेना है, उनको अच्छे से सॉल्व करके। तो बच्चों सबसे पहले पॉइंट की तरफ हम लोग चलते हैं। आलसी बच्चा बिल्कुल भी नहीं बनना है, कॉपी पेन लेकर के बैठो, एक एक चीज़ को नोट करते रहो। पहला पार्ट है स्टेप बाय स्टेप अच्छे से चलो, सारे पार्ट वॉच करना, बेसिक क्लियर करो, फिर उसके बाद आगे आने वाले पार्ट सारे ऑटोमेटिकली क्लियर होने लगेंगे। बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करके फिर धीरे धीरे हम आगे आने वाले पार्ट्स में हर क्वेश्चंस को कवर करेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करेंगे, इंपॉर्टेंट क्या क्या चीज़ें रहने वाली हैं वो सब समझेंगे, किसी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। चलो बच्चों, तो सबसे पहली बात, consider a circle and a line A B. ठीक है, हमने एक सर्कल लिया और लाइन ए बी नहीं, यहाँ पर लाइन पी क्यू है, यहाँ पर टाइपिंग में मिस्टेक है, this is line P Q. There are three cases regarding the position of the line with respect to the circle as shown in the figure. बिल्कुल, हमने एक लाइन पी क्यू ली, ये पी क्यू लाइन दिखाई दे रही है, और एक हमने सर्कल लिया, ये सर्कल यहाँ पर है हमारे पास। अब एक लाइन पी क्यू और एक सर्कल, उनसे हमारे पास टोटल बच्चों तीन केस बन सकते हैं। देखो तीनों केसों की फिगर यहाँ पर दी हुई है। या तो ऐसा हो सकता है कि लाइन और सर्कल आपस में इंटरसेक्ट ना करें, जैसा कि फर्स्ट पार्ट में हमें दिख रहा है, या ऐसा हो सकता है कि लाइन एक पॉइंट पर सर्कल को इंटरसेक्ट करे, एक पॉइंट पर टच करे, जैसा कि हमें सेकंड पार्ट में दिखाई दे रहा है। या फिर बच्चों एक तीसरा केस और बन सकता है, लाइन सर्कल को दो पार्ट पर इंटरसेक्ट करके जाए, जैसा कि हम थर्ड फिगर के अंदर देख रहे हैं। पी क्यू लाइन ने सर्कल को दो पार्ट पे कट कर दिया, एक तो पार्ट ए यहां पर दिखाई दे रहा है, ये रहा, और एक पार्ट बी। ठीक है बच्चों, अब यहां से हमें क्या सीखना है, देखो, a line which intersects a circle in two distinct points.
is called a secant of the circle. Clear होगी बात। अब ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, इन तीनों फिगर में से सेकंड कौन से वाली लाइन कहलाएगी? वो लाइन जो सर्कल को टू डिस्टिंक्ट पॉइंट्स पर टच करेगी, इंटरसेक्ट करेगी, that is called the secant. तो हम देख पा रहे हैं कि थर्ड फिगर जो हमारी है इसमें पी क्यू लाइन सर्कल को दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है, एक पॉइंट बी पर और एक पॉइंट ए पर। इसका मतलब बच्चों थर्ड फिगर के अंदर पी क्यू क्या हो जाएगी, एक सेकेंट। यहां पर पी क्यू कहलाएगी सेकेंट। ये बच्चों नए वर्ड्स हैं, नाइन्थ क्लास के CIRCLES chapter के अंदर इस तरह के टर्म्स नहीं थी, सेकेंट, टेंजेंट, ये इस बार नई इंट्रोड्यूस हुई है क्लास टेंथ में। फिर बच्चों नेक्स्ट जो हमारे पास आता है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। इस चैप्टर के अंदर सबसे ज्यादा हम इसी चीज के बारे में पढ़ेंगे जो अब मैं सिखाने जा रहा हूं। देखो, a line meeting a circle only in one point is called a tangent to the circle. ऐसी लाइन जो सर्कल को केवल एक पॉइंट पर मीट करे, वन पॉइंट पर इंटरसेक्ट करे, वन पॉइंट पर टच करे, उसको हम बोलते हैं टेंजेंट। क्लियर? टेंजेंट के बारे में ही लगभग पूरे चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे। टेंजेंट से रिलेटेड 99% क्वेश्चन इस चैप्टर के हैं। तो बच्चों हम फर्स्ट और सेकंड फिगर हमारे पास रह गई, इन दोनों में से डिसाइड करें कि कौन से वाले केस में टेंजेंट होगी, तो हमें क्लियरली पता लग जाएगा। सेकंड केस जो है ये टेंजेंट का केस है। यहाँ पर बच्चों पी क्यू क्या है, P Q is a tangent. Why? क्योंकि वो सर्कल को केवल एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है, पॉइंट एम पर, इजंट it? First वाला केस रह जाता है बच्चों, ये किस चीज का केस है? यहाँ पर ये हमारे पास नॉर्मल केस बना हुआ है जहां पर पी क्यू लाइन सर्कल को किसी भी पॉइंट पर इंटरसेक्ट नहीं कर रही है। तो फाइनली कंक्लूजन निकाल लेते हैं जो अब तक हमने बात सीखी है, हमारा पहला बेसिक था इस चैप्टर का। अभी तक हम लोगों ने सीखा कि सर्कल को एक लाइन तीन तरह से फिगर बनेगी, या तो इंटरसेक्ट करेगी ही नहीं जैसा हम फर्स्ट पार्ट में देख रहे हैं, या तो एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी जैसे सेकंड पार्ट में है, या तो दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी। तो जब बच्चों एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती है ऐसे केस में वो लाइन क्या कहलाएगी, टेंजेंट। दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी ऐसे केस में वो लाइन कहलाएगी सेकंड। बस इतना हमें अभी तक याद रखना है। तो वीडियो को पॉज करके इसको नोट करेंगे। आगे नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ हम लोग चलते हैं। अब कुछ बच्चों यहाँ पे मैंने फिलअप्स डाले हैं तुम लोगों के लिए, बेसिक से फिलअप्स हैं ये। क्लास टेंथ की जो एनसीईआरटी है तुम लोगों की, फर्स्ट एक्सरसाइज में यही फिलअप्स लगभग दिए हुए हैं। तो एक मार्क्स के अंदर या एमसीक्यूज में कभी कभार यहाँ से पूछ भी लेता है। ये सब हमारे बेसिक के अंदर ही आते हैं। देखो बच्चों, पहला फिलअप हमें क्या सिखाएगा, how many tangents can a circle have. एक सर्कल के ऊपर कितनी टेंजेंट हो सकती है। यहाँ से सवाल उठा, हमने ये तो सीख लिया कि टेंजेंट वो होगी जो एक पॉइंट पर सर्कल को टच करके जाएगी। हमने एक सर्कल बनाया और सर्कल को एक पॉइंट पर टच जो करके जाएगी that will be the tangent, no doubt.
ये बना दी गई एक टेंजेंट, इसने सर्कल को यहाँ एम पॉइंट पर टच किया तो इसका मतलब पी क्यू एक टेंजेंट हो गई। अब एक सर्कल पर कितनी टेंजेंट हो सकती हैं ये हमें बताना है। देखो बच्चों, मैं एक टेंजेंट यहाँ से ड्रॉ कर सकता हूँ, मैं ऐसे भी एक टेंजेंट को ड्रॉ कर सकता हूँ, यानी सर्कल पर जितने पॉइंट हैं सब पॉइंट पर कोई ना कोई टेंजेंट ड्रॉ हो जाएगी, इजंट it? यहाँ पर भी इस पॉइंट पर भी आ सकती है, इस पॉइंट पर भी आ सकती है, ये पॉइंट इस पॉइंट पर भी आ सकती है, ये पॉइंट इस पॉइंट पर भी आ सकती है। ये सभी की सभी लाइन सर्कल को एक पॉइंट पे तो टच करके जा रही हैं, इसका मतलब ये सारी टेंजेंट्स होंगी। और बच्चों सर्कल्स के ऊपर टोटल कितने पॉइंट्स होते हैं? सर्कल की बाउंड्री के ऊपर इनफाइनाइट पॉइंट्स होते हैं, इजंट it? तो इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं अगर सर्कल की बाउंड्री पर, इसका मतलब टेंजेंट्स भी कितनी बनेंगी बच्चों? इनफाइनाइट। तो यहां पर हम क्या कहेंगे, how many tangents can a circle have? A circle has infinite number of tangents. Clear? Next point की तरफ चलते हैं। A tangent to a circle intersects it in. कोई टेंजेंट अगर हम किसी सर्कल पे बना रहे हैं तो वो सर्कल को कितने पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी? यही तो बच्चों हमारा पहला कंसेप्ट था। टेंजेंट होती कौन है? जो सर्कल को केवल एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करे, केवल एक पॉइंट पर। तो यहां पर बच्चों आंसर बन जाता है वन पॉइंट। नेक्स्ट सी में कह रहा है a line intersecting a circle in two points is called a. बिल्कुल ये भी हमें पता है, हमने स्टार्टिंग में सीख लिया। दो पॉइंट पर किसी सर्कल को जो लाइन इंटरसेक्ट करेगी उसको क्या कहेंगे? सेकेंट बोलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट बच्चों कह रहा है a circle में have dash parallel tangents at most. एक सर्कल में हम कितनी पैरेलल टेंजेंट्स बना सकते हैं? सपोज मैंने एक टेंजेंट यहाँ पर बनाई, पी क्यू टेंजेंट है, ये यहाँ पर एम पॉइंट पर सर्कल को टच करके जा रही है। अब मैं इसके पैरेलल कोई और टेंजेंट बनाना चाहता हूँ बच्चों, तो मैं यहाँ पर अगर एक पैरेलल टेंजेंट ऐसे बनाऊँ, क्या ये टेंजेंट कहलाएगी? बिल्कुल भी नहीं कहलाएगी, क्योंकि इसने सर्कल को दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर दिया, ये टेंजेंट तो नहीं रही है, तो बच्चों सेकंड बन गई, इजंट it? ऐसे ही सपोज मैं यहाँ पर बना लूँ, इसने भी सर्कल को दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर दिया है, इस पॉइंट पर भी और इस पॉइंट पर भी, तो ये भी टेंजेंट ना होकर के बल्कि क्या हो गई है, सेकंड बन चुकी है बच्चों। इसी तरह से मैं अगर थोड़ा नीचे और बनाता हूँ, यहाँ पर बना लेता हूँ, तो ये भी दो पॉइंट पर सर्कल को इंटरसेक्ट करके जा रही है, तो ये भी एक हमारे पास सेकंड हो जाएगी। लेकिन बच्चों अगर ठीक इस पॉइंट पर, यहाँ पर पॉइंट एन पर मैं एक टेंजेंट बनाता हूँ इस तरीके से, तो ये बच्चों पी क्यू के बिल्कुल पैरेलल बन जाएगी, A B tangent P Q के ठीक पैरेलल यहाँ पर हमें मिल जाएगी। तो बच्चों हम क्या कहेंगे, सर्कल में have two parallel tangents at most. अगर पी क्यू एक टेंजेंट है तो इसके पैरेलल एक और टेंजेंट बन सकती है बस ज्यादा से ज्यादा, जो कि ठीक यहाँ पर एम के अपोजिट एक पॉइंट एन होगा, उस पॉइंट से होकर के जाएगी। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, common point of a tangent to circle and the circle is called. ये बात कर रहा है इस पॉइंट की, सर्कल पर जो पॉइंट होता है और टेंजेंट पर भी जो पॉइंट होता है, ऐसा पॉइंट जो कि दोनों में कॉमन हो, सर्कल पे भी हमें मिल जाएगा और टेंजेंट पर भी हमें मिल जाएगा। जैसे बच्चों यहाँ पर एम पॉइंट दिखाई दे रहा है, एम पॉइंट एक्चुअली में टेंजेंट के ऊपर भी है और बच्चों सर्कल के ऊपर भी है, इजंट it. तो ऐसे पॉइंट को हम बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। ये वो पॉइंट है जहां पर टेंजेंट और सर्कल का कॉन्टैक्ट होता है, इसलिए इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। ऐसे बच्चों यहाँ नीचे हम लोग देखेंगे ये एन पॉइंट क्या है, it is point of contact, जहां पर सर्कल का और tangent point of contact. Clear? तो यहां पर लिख देते हैं point of contact. Next and last is we can draw dash tangents from an external point to a circle. एक एक्सटर्नल पॉइंट से हम किसी सर्कल पर कितनी टेंजेंट बना सकते हैं। देखो बच्चों यहाँ पर हमने ये एक सर्कल बना लिया और ये एक एक्सटर्नल पॉइंट लिया हमने ई। अब ई पॉइंट से मैं सर्कल के ऊपर टेंजेंट बनाने वाला हूँ, तो मैंने ई से एक इस तरह से एक लाइन बना दी। ये सर्कल को एक पॉइंट पर यहाँ पर टच करके इंटरसेक्ट करके जा रही है, तो इसका मतलब बिल्कुल ये टेंजेंट तो होगी। फिर बच्चों मैं यहाँ से ऐसे कोई लाइन बनाऊँ सर्कल तक, मैं इस तरह से लाइन बनाऊँ एक सर्कल तक, एक ये बनाया मैंने और बच्चों एक यहाँ पर मैंने बनाई है, ठीक है। अब मेरे को बताओ इनमें से टेंजेंट केवल और केवल कौन सी है? केवल पहले वाली लाइन यानी ई ए और बच्चों बाद वाली लाइन यानी ई बी, ये दो ही तो टेंजेंट होंगी, क्योंकि टेंजेंट के लिए हमने क्या सीखा है, टेंजेंट सर्कल को केवल एक पॉइंट पर ही इंटरसेक्ट करके जाती है। ये भी टेंजेंट नहीं है, ये भी टेंजेंट नहीं है, ये भी टेंजेंट नहीं है, ये सब तो सेकंड है, क्योंकि सर्कल को दो दो पॉइंट पर ये इंटरसेक्ट करके जा रही है। तो हमने यहाँ से क्या सीखा कि एक एक्सटर्नल पॉइंट से, जो कि हमने ई माना हुआ था एक एक्सटर्नल पॉइंट, एक्सटर्नल पॉइंट से हम एक सर्कल पर ज़्यादा से ज़्यादा दो टेंजेंट बना सकते हैं, जैसा कि हमने यहाँ पर देखा ई ए और यहाँ पर नीचे बच्चों हमने देखी दूसरी tangent which is E B. Clear? ठीक है बच्चों, तो ये वाले कंसेप्ट हमारे पूरे हो गए। अब चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। तो बच्चों अगर इस चैप्टर को स्ट्रांग बनाना है तो इसके अंदर जितनी भी थ्योरम्स हैं उनको स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा, क्योंकि इस चैप्टर के सारे ही क्वेश्चंस के अंदर कोई ना कोई थ्योरम्स लग रही होंगी। तो बच्चों यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं थ्योरम्स। जो जो इस चैप्टर के अंदर थ्योरम्स आएंगी उन सबको अभी के अभी हम आज की क्लास के अंदर ही समझने वाले हैं। तो पहली थ्योरम और सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम है, tangent to a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. ये बच्चों CIRCLES chapter की पहली थ्योरम है और लगभग हर क्वेश्चन के अंदर आगे यूज इसका हमें करना पड़ेगा। और बच्चों इस थ्योरम का प्रूफ भी एग्जाम के अंदर पूछ लेता है, प्रीवियस ईयर के अंदर बहुत बार इस थ्योरम का प्रूफ पूछा गया है, तो सभी इस थ्योरम का प्रूफ भी अच्छे से जरूर कर लेंगे। इस थ्योरम का प्रूफ नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे। आज हम लोग सीखने वाले हैं कि इस थ्योरम की एप्लीकेशन कैसे है, कैसे इसका हम लोग यूज करते हैं, क्या इसका मतलब है।
तो पहली थ्योरम कह रही है tangent to a circle is perpendicular to the radius, यानी कि बच्चों जैसा कि यहाँ यहाँ पर फिगर में हमें दिख पा रहा है कि हमने एक टेंजेंट बनाई हुई है पी क्यू, पी क्यू हमारे पास एक टेंजेंट है और ये एम पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट हो गया बच्चों, और ओ एम हमारे पास होगी रेडियस सर्कल की, है ना। तो रेडियस जो है वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होगा, या हम कहें कि टेंजेंट और रेडियस के बीच में जो एंगल बनेगा that will be of 90 degree, यानी ये बच्चों 90 डिग्री का एंगल होता है हमेशा से, चाहे हम लेफ्ट से देखें चाहे हम राइट से देखें, 90 डिग्री का ये एंगल आएगा। इसी तरह से यहाँ पर बच्चों मैंने एक और फिगर बनाई है ताकि इस बात में और क्लैरिटी आ जाए। यहाँ पर भी हम लोग चेक करें, ओ सर्कल का सेंटर है और ये ए बी एक टेंजेंट है, तो ये बन गया हमारे पास रेडियस ओ एन। अब बच्चों कोई हमें कहे कि ये रेडियस है और ये टेंजेंट है, तो ये वाला एंगल बताओ ये कितना होगा, तो ऑब्वियस है ये एंगल 90 डिग्री का बच्चों होने वाला है। हमेशा ही क्या होता है, tangent to a circle is perpendicular to the radius. आगे लगभग बहुत से क्वेश्चंस के अंदर ये चीज आएगी, स्पेशली मैं पॉइंट आउट करके कह रहा हूं कि इस चीज को सभी याद रखना। अभी तुम लोग आगे क्वेश्चंस में देखोगे भी नेक्स्ट पार्ट्स के अंदर कि ये बार बार हमें काम में आती रहेगी। तो बच्चों यहाँ पर हमने क्या सीखा कि टेंजेंट और रेडियस के बीच में 90 डिग्री का एंगल बनता है। Tangent to a circle is perpendicular to the radius. Next theorem की तरफ चलते हैं, which is theorem number two, again very important theorem. Tangents drawn from an external point to the circle are equal in length. अगर किसी एक्सटर्नल पॉइंट से, जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट फिगर में हम लोग देख रहे हैं, हमने एक एक्सटर्नल पॉइंट टी लिया हुआ है और उससे हमने सर्कल पर टेंजेंट्स ड्रॉ करी। अभी बच्चों हमने ऊपर सीखा फिलअप्स के अंदर कि एक एक्सटर्नल पॉइंट से हम सर्कल पर ज़्यादा से ज़्यादा दो टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक्सटर्नल पॉइंट टी से सर्कल के ऊपर दो टेंजेंट ड्रॉ करी, टी ए और टी बी। तो बच्चों क्या होगा, tangents drawn from an external point to the circle are equal in length, यानी इनकी लेंथ इक्वल होगी। यानी कि बच्चों अगर टी ए फाइव सेंटीमीटर की है तो टी बी भी फाइव सेंटीमीटर की हो जाएगी इस थ्योरम से। ये थ्योरम भी आगे बहुत काम में आएगी, इसको भी माइंड में फीड करके रखना है। इसी तरह से बच्चों सेकंड फिगर में हम इस चीज को अप्लाई करें तो यहाँ पर हम देख रहे हैं एक्सटर्नल पॉइंट पी है और पी एम और पी क्यू हमारे पास टेंजेंट्स बन गई। तो बच्चों tangents from external point are equal in length, यानी कि पीएम अगर सपोज सेवन सेंटीमीटर दी हुई है तो ऑटोमेटिकली पीक्यू भी सेवन सेंटीमीटर हो जाएगी इस थ्योरम से। नेक्स्ट थ्योरम की तरफ चलते हैं, थ्योरम नंबर थ्री। इसका भी क्वेश्चंस के अंदर बहुत ज़्यादा यूज आएगा हमें। तो थ्योरम नंबर थ्री दो पार्ट के अंदर डिवाइडेड है, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट, दोनों का मतलब समझेंगे। पहले पार्ट के लिए हमने फर्स्ट फिगर बनाई हुई है और दूसरे पार्ट को समझने के लिए बच्चों सेकंड फिगर यहाँ पर हमने ड्रॉ की है। देखो फर्स्ट पार्ट क्या कहता है, tangents drawn from an external point to the circle are tangents drawn from an external point to the circle are equally inclined to each other. Equally inclined to each other का मतलब होता है बच्चों, जैसे मैंने यहाँ पर एक्सटर्नल पॉइंट टी से सर्कल पर दो टेंजेंट्स ड्रॉ करी, टी ए और टी बी, तो दोनों टेंजेंट्स आपस में इक्वली इंक्लाइंड होंगे, यानी कि ये जो एंगल बनेगा, अगर मैं इस एक्सटर्नल पॉइंट को सेंटर से ज्वाइन कर देता हूं तो फिर दो एंगल मेरे पास बनेंगे, ऊपर एंगल वन और नीचे एक एंगल टू बन जाएगा। दोनों एंगल बच्चों क्या होंगे, इक्वल होंगे। दोनों एंगल क्या होंगे, इक्वल होंगे। Angle one is equals to angle two. क्यों? क्योंकि tangents are equally inclined to each other. तो अगर मुझे एंगल वन थर्टी डिग्री इन्होंने दिया है तो ऑटोमेटिकली एंगल टू भी थर्टी डिग्री ही हो जाएगा इस थ्योरम से। फिर इसी थ्योरम का बच्चों सेकंड पार्ट है, tangents subtends equal angles at the centre. अगर हम किसी एक्सटर्नल पॉइंट से, जैसा कि हम सेकंड फिगर में देख रहे हैं, दो टेंजेंट्स ड्रॉ करें, टी और टी बी हमने टेंजेंट्स ड्रॉ करी, तो ये टेंजेंट्स सेंटर पर भी इक्वल एंगल बनाएंगे, यानी कि बच्चों ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो अगर ये एंगल थ्री है, ये एंगल फोर है, तो angle three will be equal to angle four. अब ध्यान से बच्चों यहाँ पर नोटिस करो, ये टी ए जो टेंजेंट है इसने सेंटर पर कौन सा एंगल बनाया, यहाँ ए पॉइंट से हम लोग आए ओ तक और फिर टी पॉइंट से हम लोग आए ओ तक, तो हमें दिखाई दे रहा है क्लियरली टी ए ने सेंटर पर एंगल थ्री बनाया है। ऐसे ही बच्चों नीचे टी बी जो टेंजेंट है उसने सेंटर पर कौन से वाला एंगल बनाया है, कैसे देखते हैं हम लोग, हम बी पॉइंट से सेंटर तक जाएंगे और फिर टी पॉइंट से भी बच्चों सेंटर तक आएंगे, तो हमें क्लियर दिखाई दे रहा है कि टी बी टेंजेंट ने सेंटर पर एंगल फोर बनाया है। तो बच्चों सेंटर पर जो टेंजेंट्स एंगल बनाती हैं वो आपस में इक्वल होते हैं, यानी angle three is equals to angle four. Clear हो गई बात। अब बच्चों यहाँ पर एक पॉइंट और हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, तो कंक्लूजन भी एक तरीके से निकल जाएगा सारा। अब यहाँ पर ये वाला एंगल फिर से रिकॉल करो, ये एंगल कितना होता है बच्चों, 90 डिग्री का। क्यों? क्योंकि ये ओ ए रेडियस है और टी ए एक टेंजेंट है और tangent is perpendicular to the radius. इसी तरह से बच्चों नीचे टी बी टेंजेंट है और ओ बी क्या है, ओ बी रेडियस है, तो यानी यहाँ पर भी बच्चों हमें 90 डिग्री मिलने वाला है। समझ पा रहे हो बात? तो इसका मतलब एक और निकलता है जो मैं तुम लोगों को सिखाना चाह रहा हूं। अगर मैं इस एंगल को ले लूं पूरा, ये पूरा एंगल ब्लैक वाला थ्री और फोर, और ये एंगल बच्चों ले लें हम इधर जो पूरा एंगल नंबर टी बना हुआ है, क्या तुम ये मेरे को बता सकते हो कि angle T plus angle O कितना होगा? It is very easy.
देखो हम लोग क्या करेंगे, ओ ए टी बी एक क्वाड्रिलेटरल है, इजंट it. ध्यान से देखो, ओ ए टी बी एक क्वाड्रिलेटरल है बच्चों, तो हम इसी प्रॉपर्टी का यहाँ पे यूज करने वाले हैं। O A T B is a quadrilateral, isn't it. और बच्चों क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल का सम 360 डिग्री होता है, तो अगर एंगल ए में प्लस करेंगे एंगल टी को, फिर उसमें प्लस करेंगे एंगल बी को, फिर उसमें प्लस करेंगे एंगल ओ को, तो is equal to 360 degree आ जाएगा। एंगल ए हमारे पास कितना है, हमने देखा एंगल ए यहाँ पर 90 डिग्री बना हुआ है, तो बच्चों 90 प्लस एंगल टी कितना है हमें नहीं पता, एंगल बी कितना है वो भी 90 है, देखो यहाँ पर, तो 90 प्लस एंगल ओ हमें नहीं पता is equals to 360 degree. तो यहाँ से बच्चों angle T plus angle O हमारे पास हो गया 360 माइनस 180, इजंट it, यानी कि ये बन जाता है 180 डिग्री के इक्वल। इसलिए बच्चों angle T plus angle O कितना आ जाएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। क्लियर होगी बात। तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि टेंजेंट्स जो एंगल सेंटर पर बना रही हैं और जो एंगल टेंजेंट्स के बीच में बन रहा है, ये दोनों क्या होते हैं, सप्लीमेंट्री होते हैं, इन दोनों का सम 180 डिग्री होता है। तो बच्चों इसी के साथ हमारा बेसिक कंप्लीट हो जाता है। जो भी इस चैप्टर का बेस था वो हमने आज की वीडियो में डिस्कस करा, कौन सी थ्योरम की क्या एप्लीकेशन होगी वो हमने सीख ली है। एनसीईआरटी के अंदर इतनी ही चीजें दी हुई हैं, लेकिन बच्चों अभी वीडियो पूरी नहीं हुई है, वीडियो का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट अभी बाकी है। एक थ्योरम ऐसी है जो एनसीईआरटी के अंदर नहीं है लेकिन एग्जाम्स के अंदर पूछी जाती है, वो कौन सी थ्योरम है, इसको स्पेशली ध्यान से नोट करना। 2020 के बोर्ड के पेपर के अंदर स्टैंडर्ड के पेपर में इस थ्योरम का प्रूफ पूछा गया था। देखो यह है हमारी theorem number fourth, it is called alternate segment theorem. ये बच्चों कहां पर मिलेगी हमें, एनसीईआरटी में तो नहीं है, तो ये एग्जाम्पलर बुक के अंदर दी हुई है एक्सरसाइज में। 2020 के पेपर में, स्टैंडर्ड के पेपर में इस थ्योरम का प्रूफ पूछा गया था, तो घबराना नहीं है, इसका प्रूफ हम लोग नेक्स्ट पार्ट के अंदर डिस्कस करेंगे। अभी फिलहाल इसकी एप्लीकेशन को समझ लेते हैं। देखो बच्चों ये थ्योरम क्या कहती है, इसका नाम है अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम, या हम इसको टेंजेंट कॉर्ड थ्योरम भी बोल सकते हैं। तो जैसा कि इसका नाम है टेंजेंट कॉर्ड थ्योरम। अब यहाँ पर बड़े ध्यान से समझना, थोड़ी स्पीड भी हम लोग स्लो करेंगे इस चीज़ को अच्छे से समझने के लिए। देखो ये क्या है, ये है हमारे पास कॉर्ड, इजंट it, ninth में सभी ने पढ़ा होगा, चेक करो बीसी एक कॉर्ड है बच्चों। और पीक्यू क्या है, पीक्यू हमने अभी अभी सीखा आज की क्लास में, पीक्यू एक टेंजेंट है, इजंट it. अब बच्चों ध्यान से देखो, मुझे बताओ ये जो एंगल बन रहा है, जो मैंने यहाँ ब्लू से बनाया हुआ है, ये एंगल कॉर्ड के और टेंजेंट के बीच में बन रहा है। जैसे मैं बोल रहा हूँ ऐसे ही अपने माइंड में लेके जाना है चीज़ को, तो कंसेप्ट अपने आप क्लियर हो जाएगा। टेंजेंट और कॉर्ड के बीच में यहाँ पर बच्चों ये एंगल बना हुआ है, चेक करो, ठीक है, इस एंगल को माइंड में फिट कर लो। अब बच्चों दूसरी बात, ये वाला एंगल जो दूसरा मैंने यहाँ पर ब्लू बनाया हुआ है, जिसको मैं ब्लैक कर रहा हूँ, ये वाला एंगल ये किसने बनाया? ये एंगल इस कॉर्ड ने बनाया है, चेक करो। इस कॉर्ड का एक पॉइंट बी है, बी से ये लाइन जा रही है ए पॉइंट तक, ये जा रही है लाइन यहाँ पर हमारे पास ए पॉइंट तक, और फिर यहाँ नीचे इस कॉर्ड का सी पॉइंट से भी ए पॉइंट तक लाइन जा रही है ऊपर, isn't it? तो ये एंगल जो बनाया हुआ है ये कॉर्ड ने ही बनाया हुआ है। तो बच्चों जो एंगल, अब फाइनल कंक्लूजन आ रहा है, जो एंगल कॉर्ड और टेंजेंट के बीच में बनेगा वो एंगल किसके इक्वल होगा? उस एंगल के जो कॉर्ड ने बाउंड्री पर बनाया, दूसरे सेगमेंट में बनाया। क्लास नाइन्थ के अंदर एक कंसेप्ट आया था कि कॉर्ड सर्कल को दो सेगमेंट के अंदर डिवाइड कर देती है, isn't it? जैसे ये कॉर्ड है, इसने सर्कल को दो सेगमेंट में डिवाइड कर दिया। ये वाला हमारे पास सेगमेंट जो इधर बच गया ये तो बच्चों बन गया माइनर सेगमेंट, और ये जो इधर बचा हुआ है कॉर्ड के लेफ्ट हैंड साइड की तरफ, ये पूरा का पूरा, ये पूरा जिसको मैं येलो पोर्शन में शेड कर रहा हूं, ये पूरा का पूरा येलो वाला पोर्शन, ये हमारा बच्चों है मेजर सेगमेंट, मेजर सेगमेंट। तो अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम क्या कहती है? टेंजेंट और कॉर्ड के बीच में बनने वाला एंगल, जिसको यहां पर हम एंगल वन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये किसके इक्वल होगा? उस एंगल के जो कॉर्ड ने दूसरे सेगमेंट में बनाया, यानी यहां पर कॉर्ड ने सर्कल की बाउंड्री पर बनाया, तो एंगल वन और एंगल टू आपस में इक्वल हो जाएंगे। यानी अगर एंगल वन थर्टी डिग्री कहा गया है तो ऑटोमेटिकली एंगल टू भी हमारे पास थर्टी डिग्री बच्चों हो जाएगा। किससे? अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम से। तो समझ पा रहे हो इसका नाम टेंजेंट कॉर्ड थ्योरम क्यों पड़ा? क्योंकि एंगल कहां बन रहा है? टेंजेंट और कॉर्ड के बीच में। अब देखो एक फिगर और यहां पर मैंने बनाई है ताकि ये चीज और क्लियर हो जाए। तो इस फिगर के अंदर भी इसको अप्लाई करके देखेंगे बच्चों। चलो बड़े ध्यान से ऑब्जर्व करना है। यहां पर मैं अगर इस एंगल की बात करूं तो मुझे फटाफट से बताओ कि इस एंगल के इक्वल कौन से वाला एंगल होने वाला है। ये एंगल बना है पी क्यू कॉर्ड और एम एन टेंजेंट के बीच में। तो बच्चों पी क्यू कॉर्ड ने जो दूसरे सेगमेंट में सर्कल की बाउंड्री पर कहें हम एंगल बनाया हुआ है वो है ये वाला, इजंट it? यानी कि बच्चों ये दोनों एंगल्स इक्वल हो जाएंगे। अगर ये एंगल वन है, ये एंगल टू है, तो angle one is equals to angle two, why? Because of alternate segment theorem. इसी तरह से बच्चों अगर हम यहां पर बात करें नीचे की तरफ, ये भी तो एंगल बना हुआ है यहां पर एक, ये भी कॉर्ड और टेंजेंट के बीच में बना है। देखो पी आर कॉर्ड है और ये एम एन एक टेंजेंट है, ये वाला एंगल, तो ये किसके इक्वल होगा?
बिल्कुल पी आर ने बाउंड्री पर कौन सा बनाया एंगल, ये वाला क्यू, तो ये दोनों ऑरेंज वाले एंगल इक्वल हो जाएंगे। तो अगर ये थ्री है, ये फोर है, तो angle three is equals to angle four हो जाएगा। तो I hope बच्चों अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम अच्छे से समझ में आ गई होगी, कैसे इसको देखना है, इसको अच्छे से सभी पक्का कर लेंगे। इसका प्रूफ तो पिछले साल पूछा ही गया था और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी बच्चों कई बार एग्जाम के अंदर आ जाता है। आने वाली वीडियोस के अंदर और डिटेल में इनकी एप्लीकेशंस को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आज बेसिक का पार्ट था बच्चों, बेसिक का पार्ट बड़े अच्छे से पक्का कर लेना है ताकि आगे कोई भी चैप्टर में दिक्कत ना आए। अब बच्चों यहाँ पर हमने लिखा है we will discuss proofs of these theorems in next part, these proofs are important for your exams. बिल्कुल जो भी आज हमने थ्योरम पढ़ी है उन सब के प्रूफ्स हम आने वाले पार्ट्स के अंदर डिस्कस करेंगे। तो बच्चों आज की वीडियो के लिए, आज की क्लास के लिए रखते हैं इतना ही। जम के सभी अच्छे से पढ़ाई करते रहो, ठीक है, मैथ्स में किसी को भी पीछे नहीं रहना है। So thank you.